अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। और ये रेसिपी भी बहुत बढ़िया रेसिपी है, बेहतरीन रेसिपी। बेहतरीन इसलिए है क्योंकि इसमें ना कोई फालतू का झंझट करना आपको, ना आलू उबालने हैं, ना आटा गूंदना है। बहुत टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होगी और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी। यहाँ पर मैंने ले लिया है दो, मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उनको मैंने कद्दूकस कर लिया और फिर उसको गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए रख दिया था और फिर निचोड़ कर निकाल लिया। मैंने धनिया को लिया है, उसको बारीक कट कर लिया। मैंने शिमला मिर्च ली, उसको बारीक कट के, एक टमाटर लिया, उसको बारीक कट कर लिया और एक ही मैंने प्याज को लिया था, उसको भी बारीक मैंने कट कर लिया है। तो आप क्या करना है कि आपको एक बर्तन लेना है, उसमें मैंने दो कप लिया है आटा। आटा मैंने सिंपल लिया, जो जिससे हम रोटी बनाते हैं, घर का आटा होता है वो वाला लिया है, मैंने मैदा का यूज़ नहीं किया। और यहाँ पर मैंने हाफ कप लिया है बेसन, क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बहुत ही हेल्दी सा होना चाहिए ना, मैदा वगैरह तो नुकसान करते हैं। फिर भी यहाँ पर मैंने कुछ मिर्च मसाले लिए हैं, हल्दी ली है मैंने यहाँ पर हाफ चम्मच मैंने मिर्च पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, मैंने चिली फ्लेक्स लिया है, ऑर्गेनो लिया है और मैंने थोड़ी सी यहाँ पर अजवाइन ली है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर चाट मसाला लिया है और मैंने यहाँ मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। इन सबको आपको अच्छे से कर लेना है मिक्स। बहुत अच्छे से इनको मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है कि मैंने यहाँ पर हाफ कप दही ली है। मेरी दही थोड़ी खट्टी है इसलिए मैंने हाफ कप ली है, आप एक कप भी ले सकते हैं। अब दही को इसमें ऐड करने के बाद थोड़ा थोड़ा जितनी ज़रूरत है उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर पानी ऐड करते जाना है। ज़्यादा एकदम से ऐड नहीं करना, नहीं तो पतला हो जाएगा। और इसलिए ये कि थोड़ा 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 ऐड करते जाना है और फिर मतलब हमें ऐसा तैयार करना है अपने बैटर को, यानी कि पेस्ट को ऐसा तैयार करना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो और ना ही पतला हो। तो इसको ना इसलिए थोड़ा थोड़ा मिलाते हुए तब तब इसको तैयार करना है। इसको क्या करना है, जितना ज़्यादा आप फेंटेंगे और जितना अच्छे से इसको चलाएंगे फेंटेंगे तो उतना ही स्मूथ बैटर बनके तैयार होगा। और जितना स्मूथ बनकर तैयार होगा उतना ही टेस्टी और क्रिस्प क्रिस्पी हमारा पराठा बोल लो या पैनकेक बोल लो, है ना, कुछ भी बोल सकते हो आप, क्योंकि आटा तो हमने गूंदा नहीं और इसी बैटर से हम बनाएंगे। तो यहाँ पर देखो कितना स्मूथ यहाँ पर बनकर तैयार हुआ है हमारा बैटर को। मैंने बहुत अच्छे से इसको आ, पेस्ट को बना लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है कि इसमें मैंने इनो का यूज किया है। मैंने एक इनो ले लिया है और इसको डालने के बाद इस पर हाफ चम्मच आपको पानी डाल लेना है और ये बहुत अच्छा एक्टिवेट होता है तब। और आप अगर नहीं भी मिलाए ना इनो, कोई दिक्कत नहीं, आप स्किप कर सकते हो। बट इनो मिलाने से क्या होगा ना, जिससे वो ढोकले में स्पंज होता है ना, तो वो वाला आएगा और अच्छा सॉफ्ट बनेगा और थोड़ा सा उसमें स्पंजी सा फील होगा। तो अगर नहीं मिलाएं तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर देना। उसके बाद मैंने जितने भी यहाँ पर कट करके रखे थे, वेजिटेबल जितने भी कट करके रखे थे उनको सबको कर लेना ऐड, ठीक है। अब क्या करना है, क्योंकि इसमें हमने इनो को डाला है तो वो अगर ज़्यादा तेज़ चलाएंगे तो जो एक्टिवेट हुआ था ना वो फिर असर कम हो जाएगा, तो इसलिए बहुत हल्के हाथ से इसको चलाते जाना है और बहुत अच्छे से इसको चला लेना है। और फिर भी आप एक बार यहाँ पर थोड़ा सा उंगली पर मतलब ऐसे टच करके देख लेना, नमक मिर्च आपके ठीक है तो ठीक है, नहीं तो कम ज़्यादा लगे तो आप भाई किसी को ज़्यादा खाना होता है, किसी को कम तीखा पसंद है, किसी को ज़्यादा होता है, उसी के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे आप कर लेना। फिर क्या है कि यहाँ पर एक कढ़ाई को लेना, उसमें मैंने टू स्पून घी को डाल दिया है और इसको अच्छे से इसके चारों तरफ फैला लेना है और गर्म कर लेना है। ये मतलब ध्यान रखना कि चारों तरफ इसमें नॉन स्टिक हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर सिंपल वाला कोई तवा या कढ़ाई है तो उसमें फिर चिपकने का डर हो, होगा, तो उसमें ऑयल घी आपको अच्छे से चारों तरफ फैला लेना। और हाँ, आपको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आपको सपोर्ट करना है। तो प्लीज़ हम आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आएंगे और आप भी हमारा ध्यान रखें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके बाद यहाँ पर क्या है कि मैंने टू स्पून मतलब बड़ा है तो यहाँ पर मैंने ये ऐड कर लिया है, मतलब इसको इसमें कढ़ाई में डाल लिया है और इसको अच्छे से राउंड शेप में इसको फैला लेना। आप चौकोर भी बना सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किस शेप में बनाना चाहो, जो आकार चाहे वो आप दे सकते हो। तो यहाँ पर मैं राउंड शेप में बना रही हूँ तो इसको मैं अच्छे से फैला लूँगी, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इस अब आपको फ्लेम को मतलब मीडियम से थोड़ा कम और लो से थोड़ा ज़्यादा, यानी मीडियम और लो के बीच में इतना आपको रखना है, ठीक है। और इसको धीरे धीरे पकने देना है। तो मिनिमम डेढ़ दो मिनट तो लग जाएंगे पकने में, है ना। तो इसको आपको पका लेना है। हाँ, आप चाहे तो लिड को इस पर ढक के तब भी पका सकते हो, बट उससे क्या है कि सॉफ्ट बनेगा। अगर खुले में बनाएंगे तो थोड़ा अच्छा टाइट सा बनता है। अगर आपको सॉफ्ट बनाना है तो आप इसको ढक देना, और नहीं तो आप खुले में, मैंने तो नहीं ढका लिड को, वैसे ही बनाया। तो यहाँ पर बहुत अच्छे से मेरे को लग रहा है कि अब नीचे से पक गया है मेरा ये, क्योंकि साइड से दिख रहा है आ, ऐसा ब्राउन ब्राउन सा होने लग गया साइड से, और वैसे भी इसमें बहुत अच्छी सी जाली पड़ गई है और ये मुझे लग रहा है कि पक गया। अब मैं क्या करूँगी, इसको मैं यहाँ पर पलट दूँगी, ठीक है, दूसरे साइड से। तो अब दूसरे साइड से हमें इसको पलट देना है। ये देखो बहुत अच्छे से सिक्का तैयार हो गया है ना, बहुत अच्छे से सिक्के तैयार हुआ है। और अब आप इस पर थोड़ा सा और ऑयल लगा देना चाहे तो, यानी ये घी, मैं तो घी में बना रही हूँ तो आप ऑयल बन ऑयल से बना रहे हो तो ऑयल लगा देना, घी लगा देना, और इसको फिर से धीमी आंच पर इसको आपको सिकने देना है। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं, बहुत चटपटे होते हैं। और फिर दूसरा क्या है कि इसमें थोड़ी सी हमें हरी सब्जियां भी यूज की हैं। तो ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा नाश्ता बनकर तैयार होगा। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, हस्बैंड के लिए लंच बॉक्स में दे सकते हैं। और बीच बीच में ये चीज़ें बच्चे भी खाकर खुश होते हैं, क्योंकि उन्हें कुछ नई चीज़ खाने को मिलती है तो बच्चे भी बहुत खुश हो जाते हैं। अब यहाँ पर पता ही है, ये जो मैंने इनो डाला ना, उससे बिल्कुल ऐसे जैसे ढोकला थोड़ा सा ऐसे फूलता है ना, उसी हिसाब से ये फूल गया है और बहुत अच्छा बनकर तैयार हुआ। यहाँ पर मैंने दूसरा ले लिया, उसी को भी मैंने इस तरह से सेक लिया है। तो इसको भी दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। अब बहुत अच्छे बनकर तैयार होंगे। मेरे यहाँ पर उतने बैटर में छः सात बनकर तैयार हो गए थे। और ये देखो बहुत अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं। ये, ये देखो, क्योंकि बिल्कुल जैसे ढोकला में जाली पड़ती है ना, उसी के अकॉर्डिंग इसमें भी मतलब उसी जैसा जाली यहाँ पर पड़ गई। अभी इसे आप सॉस से खाइए, चटनी से खाइए और जिससे मन चाहे।